तो कुछ ऐसी है मेरी ज़िंदगी की, सुबह आ जाते हैं इनके साथ और फिर शाम कब होती है पता ही नहीं चलता है दोस्तों। वैसे मैं आपको यहाँ से आसपास के व्यू की बात दिखाऊं तो जो है सनराइज़ हो चुका है और इधर आप नज़रें घुमा के देखेंगे तो बड़ा ही प्यारा एक व्यू नज़र आता है यहाँ से, ठीक है। आप देख सकते हैं नेचुरल जो है कितना ग्रीन है, कितना हरियाली छाई हुई है और चारों तरफ जो है आपको माउंटेन दिखाई देंगे इस लोकेशन से। अब इन लोगों को मैं लेके जाने वाला हूँ बिल्कुल उधर नीचे जो आपको दिख रहे हैं ना मकान, उन मकान के बिल्कुल नीचे ये लोग जाने वाले हैं अपने चारे के लिए, ठीक है। तो चलते हैं फिर। हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आपका पहाड़ी दोस्त सुरजीत भी बिल्कुल मस्त है, ठीक है। तो गाइज़ एक बार फिर से मैं आप सभी लोगों के लिए एक लाइफस्टाइल ब्लॉग लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको एक नई लोकेशन का टूर कराने वाला हूँ। दरअसल आज मैं फिर से आया हूँ अपने गाय और बैलों के साथ, और मेरे जो गाय और बैल है वो अभी इधर है। I hope कि आपको दिखाई दे रहे होंगे। और आज मैं आपको कराने वाला हूँ इस खूबसूरत जंगल का टूर ब्लॉग, ठीक है। तो आज की वीडियो कहीं ना कहीं एक यूनिक होने वाली है उन सभी लोगों के लिए जो उत्तराखंड से बहुत प्यार करते हैं। और आज के ब्लॉग में आपको पता चल जाएगा कि हमारे ये जो पहाड़ आपको पीछे दिख रहे हैं चारों तरफ, यहाँ पे हमें कौन कौन सी चीज़ें देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जंगल क्लाइंबिंग से लेके और यहाँ का जो व्यू पॉइंट है वो कैसा रहने वाला है, ठीक है। तो आज कुछ ऐसा ही होने वाला है ब्लॉग में, तो बने रहिए वीडियो के साथ। यदि आप इस चैनल पे नए हैं तो आपको पता है करना क्या है, डेफिनेटली चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक के बटन को ठोक देना है, ठीक है। तो बने रहिए वीडियो के साथ। सो गाइस ये आ चुका है अजय और अभी हेल्प करेगा मेरे साथ ब्लॉग बनाने में, ठीक है।
हेलो।
और कच्ची <laughs> नहीं देखिए।
पर
<laughs> So guys, आप सभी लोग सोच रहे होंगे कि यार जो मैंने ये डंडा हाथ पे लिया है ये किस लिए होगा, ठीक है। तो आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि जो मैं बैलों के साथ आया हूँ ये उनको मारने के लिए होगा, लेकिन मैं आपको बता दूँ कि हम लोग आए हैं, आप देख सकते हैं पीछे कैसा जंगल है, और ये डंडा केवल बैलों को मारने के लिए नहीं है। हम बैलों को मारने के लिए कम यूज़ करते हैं, लेकिन ये ज़्यादा यूज़ होता है जंगल में सिक्योरिटी के तौर पर, ठीक है। क्योंकि जंगल में बहुत सारे जंगली जानवर होते हैं जिनका सामना अभी हमको करना पड़ेगा, इसलिए हमने ये डंडा यहाँ पर रखा है, ठीक है। तो चलिए अब हम आपको व्यू पॉइंट में लेके जाएंगे बिल्कुल नीचे, और वहाँ पर आपको बताएंगे कि कौन कौन सी चीज़ें यहाँ पर हैं। आजा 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 आजा। अच्छा ये पंगा लेगा क्या मेरे साथ, हैं? आजा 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 आजा। अरे ऐसे नहीं करते भाई, ऐसे नहीं करते, ऐसे नहीं करते, ऐसे नहीं करते दोस्त।
ओ बुढ़ी।
बच्चों दगड़ लड़ो बे।
जत्तें दो तुम्हारी के जा।
देखा गाइस, जंगल में बकरी और बैलों के साथ जो टाइम पास होता है ना, वो मतलब ऐसा व्यू होता है, ऐसा टाइम होता है कि मैं आपको क्या बताऊं। ये लोग ना खेल खेल में हम लोगों को बिल्कुल ऐसा थका देते हैं कि फिर घर जाने लायक हम बचते नहीं हैं, और फिर बड़ी मुश्किल से जाना पड़ता है, ठीक है। तो ऐसा है जंगल का व्यू, आपको देख सकते हैं।
गाइस इस साइड जो है आपको ज़्यादातर चीड़ के पेड़ देखने को मिलेंगे और इसके साथ जो कुछ भी रहेगा हम आपको बता के चलेंगे, ठीक है। तो ये है चीड़ का पेड़ और ये किस काम यूज़ किया जाता है ये आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं।
कटवा
जो लोग नहीं जानते वो कमेंट करके बता देना, मैं उनको बता दूंगा कमेंट में, ठीक है।
इसका
क्योंकि बहुत ऐसे चीज़ें हैं जिनमें ये चीड़ की लकड़ी यूज़ की जाती है, ठीक है। अभी आइए आप इस साइड चलते हैं एक बार। गाइस ये जो लोकेशन है ये है समुद्र तल से 500 मीटर की ऊंचाई पे लगभग, ठीक है। तो मैं आपको एक बेसिक चीज़ बता देता हूँ हमारे पहाड़ों की, या कहीं पे भी आप चले जाओ वहाँ पे ये चीज़ अप्लाई हो सकती है, ठीक है। यहाँ से नहीं, सॉरी, समुद्र तल से 500 मीटर की ऊंचाई पे या उससे भी कम की जो ऊंचाई पे आपको पेड़ देखने को मिलेंगे, उसकी सबसे बड़ी खासियत आपको ये देखने को मिलेगी कि जो नदी के किनारे पेड़ होते हैं उनकी मोटाई बहुत कम होती है, ठीक है। लाइक आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने पतले पतले पेड़ हैं, इससे भी पतले पतले पेड़ आपको नीचे देखने को मिल जाएंगे इस जंगल में, ठीक है। तो ये यहाँ की सबसे बड़ी खासियत है कि यहाँ पे आपको पतले पतले पेड़ मिल जाएंगे देखने को, ठीक है। हालांकि मोटे मोटे भी है, ये है मोटे पेड़, लेकिन ये बहुत साल पुराने हैं और ये अभी नए हैं, तो शुरुआत में इनका ढांचा कुछ ऐसा बना होता है कि ये बहुत पतले होते हैं, ठीक है। और क्या देखने को हमें यहाँ पे मिलने वाला है, हम देखते हैं यहाँ पे कि हरी हरी घास के बावजूद यहाँ पे कई पक्षी और पशु पक्षियों ने अपने घोंसले बनाए होते हैं। तो वो घोंसले अब हम आपको दिखाने के लिए ट्राई करेंगे कि वो चीज़ें कहाँ पर हैं और कहाँ पे हमें वो चीज़ें मिलने वाली है इस जगह में, ठीक है। आप देख सकते हैं चीड़ की कुछ ऐसी लकड़ियाँ भी पड़ी होती है नीचे, ठीक है। और इन्हें हम अभी लेके जाने वाले हैं घर, ताकि हम लोग अपने खाना बनाने के लिए इनका यूज़ कर पाए, ठीक है। तो अभी अजय जो है यहाँ पर है और वो आप देख रहे हैं अपने बकरियों को कि कोई गुम ना हो जाए, ठीक है। क्योंकि जंगल में सबसे बड़ा खतरा होता है गाय बैलों और हम लोगों की सिक्योरिटी, ठीक है। सुरक्षा यहाँ पे सबसे बड़ी प्रायोरिटी होती है। गाइस ये वो जगह है, ये वाली, जहाँ पे हम लोग जब कभी भी इस साइड अपने गाय और बैलों के साथ आते हैं तो यहाँ पे एक ठंडी छाया है इन बहुत सारे पेड़ों की। तो यहाँ पे बैठ के हम आराम से नीचे का शानदार व्यू देखा करते हैं, ठीक है, जैसा कि मैं अभी आप लोगों को दिखा रहा हूँ, ठीक है। और कुछ हमारे जो गाय बैल होते हैं वो हमने ऐसे छोड़े होते हैं ताकि वो लोग कहीं भाग ना पाएँ और उन्हें हम देख भी पाएँ अच्छे से, ठीक है। तो इस साइड का व्यू आपको दिखाऊं मैं तो ऐसा है। और इसी फील्ड में, ठीक है, जहाँ पे हम लोग अभी हैं, यहाँ पे आपको ऐसे बहुत सारे घास मिल जाएंगे, ठीक है। तो हम पहले पता क्या करते थे छोटे में, ये जो घास है इसको ऐसे पकड़ते थे, यूं खींचा और यूं हाथ पे ये ऐसे आ जाता है, ठीक है, ऐसे, और फिर एक फूंक मारते थे और ये उठ के चला जाता था, ठीक है। अभी मार के दिखाऊं मैं आपको। ऐसा कुछ करते थे हम पहले जब छोटे थे, ठीक है। हालांकि अब ऐसी हैबिटें, बहुत सारी ऐसी हैबिटें हैं जो अब हम नहीं करते हैं, पहले किया करते थे जब हम लोग छोटे थे, ठीक है। तो जंगल में इसके अलावा आपको मैं दिखाऊं तो बहुत प्यारे प्यारे फूल भी आपको देखने को मिल जाएंगे। ये है वो फूल गाइस जिनकी मैं बात कर रहा हूँ। ये कौन से फूल है इनके बारे में मेरे को कोई नॉलेज नहीं है इस टाइम पे, क्योंकि जंगल में ऐसे बहुत सारे फूल हुआ करते हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग जान पाते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं कितने प्यारे प्यारे फूल है, ये देखिए आप। वाकई में नेचर ने जो हमें चीज़ें दी है ना, वो कितनी खूबसूरत है, वो हमें यहाँ पे पता चल जाता है, ठीक है। कितने प्यारे प्यारे फूल हैं, कसम से ये चीज़ें हमारे घर के आसपास नहीं होती है। अगर मैं इनको ले जाना चाहूँ तो शायद ये हो भी पाए, ठीक है। वाह क्या मस्त व्यू है, आप देख सकते हैं। मैं आपको और करीबी से दिखा रहा हूँ। जो व्यू देखने को मिल जाता है ना, वो अल्टीमेटली बहुत ब्यूटीफुल देखने को मिलता है, देखिए, है ना।
<laughs>
सो गाइज ऐसे यहाँ पे कई प्रकार के पेड़ पौधे फूल हैं जिन्हें मैं आपको दिखाना चाहूँगा। अभी रुक जा। तो गाइज अब हम आपको दिखा रहे हैं नेक्स्ट फूल जो यहाँ पे है, ठीक है ना। और काफ़ी डिफ़िकल्ट काम होता है जब हम लोग पहाड़ों में चढ़ाई चढ़ते हैं या पहाड़ों में रास्ता चला करते हैं, ठीक है। क्योंकि नीचे मैं आपको दिखाऊं तो नीचे कुछ ऐसा व्यू है कि यदि एक बार बंदा कोई गिर जाए तो फिर क्या होगा, उसका आइडिया लगाना बहुत मुश्किल है, ठीक है। अभी मैं आपको एक फूल और दिखाने वाला हूँ यहाँ पे, ये रहा, ठीक है, ये रहा, आजा इधर आजा। ये देखिए गाइस, नेचुरल ब्यूटी जिसे कहते हैं ना, वो हम लोग यहाँ पे अनुभव करते हैं और हम लोग उसे फील करते हैं कि वास्तव में नेचुरल ब्यूटी क्या है, ठीक है। तो इन फूलों को हमें तोड़ना नहीं चाहिए, भले ही हम इन्हें दूसरी जगह मूव कर सके, लेकिन तोड़ना नहीं चाहिए, ठीक है।
गाइस इसे तो आप लोग जानते ही होंगे, ठीक है, हमारे लोकल लैंग्वेज में चूता कहते हैं इसे। और ये है चीड़ के पेड़ का फल। अभी ये कच्चा है, कच्चा तो नहीं है, पक्का है, लेकिन कितना टाइट है आप देख सकते हैं कि जो जंगली जानवर होते हैं उन्होंने इसे खाया हुआ है। और ये अभी किस प्रकार से है, ठीक है। तो इस पर एक पदार्थ पाया जाता है ये वाला। तो ये पदार्थ जो है बहुत चिपचिपा होता है, जिसे हमारे लोकल लैंग्वेज में लीसा कहा जाता है, ठीक है। तो जो ये लीसा का प्रयोग किया जाता है गाइस, उसे आग जलाने और जो सड़कें निर्माण करती हैं हमारी सरकारें, उसमें किया जाता है, ठीक है। फिलहाल आप आसपास का व्यू आप देख सकते हैं किस प्रकार का बना हुआ है माहौल। सो गाइस अब क्या है कि जंगल से भी खाली हाथ जाना हम लोगों को भी बुरा लगता है, है ना, लगता ही है। और इसी वजह से अपना अजय भाई लेके जा रहा है एक लकड़ी का डंडा, ठीक है, छोटा सा पेड़ जिसे मैं बोल सकता हूँ अभी। और ये क्या करेगा, घर पे जाके इसको कुल्हाड़ी से फाड़ेगा और फिर काम आएंगे ये लोग जलाने के, ठीक है। तो हम लोग पता है क्या, जंगल में रह के ना पता कितने काम करते हैं। देखो एक तो मैं लकड़ियाँ भी ले जा रहा हूँ, ठीक है। दूसरे क्या है कि हमारे जो बैल है, गाय है, बकरियाँ हैं, वो भी अपने चारे का जुगाड़ कर लेते हैं। और तीसरी सबसे अच्छी चीज़ है कि यहाँ है नेचुरल ब्यूटी, जो कि हम लोगों को काफ़ी पसंद आती है। यहाँ की हवा, यहाँ की ठंडी छाया में बैठने का जो मज़ा है ना, वो कहीं और जाके हमें नहीं मिलता है, ठीक है।
और हमारा वो रोज आता है वे लेके मतलब
हैं? हाँ, और सुबह लेके ये क्या कह रहा है, सुबह लेके क्या, सुबह लेके जॉगिंग करने का जो मज़ा आता है ना हमारे पहाड़ों में, वो काफ़ी अलग होता है, ठीक है।
फिर बता
इसको देखिए आप, ये क्या कर रहा है, <laughs> ये क्या जो सो गाइस इतना था अभी तक का ब्लॉग, ठीक है। अभी जो हीरा और मोती है वो इधर है, और अगला जो डेस्टिनेशन होगा हमारा जो अगले ब्लॉग में, उसे हम लोग रखने वाले हैं, पता है कहाँ पे?
कई
ऊपर वो जो आपको पहाड़ दिख रहा है ना, वो जो पेड़ के साइड में, शायद यहाँ से नहीं दिख रहे हैं, उधर है, तो वहाँ पे हम लोग जाएंगे और नेक्स्ट ब्लॉग शूट करेंगे। वो आज नहीं, वो कल परसों शूट करेंगे, ठीक है। फिलहाल आप इसको देखिए, कैमरे के सामने आने में इसको बड़ा मज़ा आता है ना। देख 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 इन्हें, देख इन्हें, ये है गाय माता, ठीक है,
उसका बछड़ा
और उसका बछड़ा है, और ये है अज्जू जिसको कुछ नहीं आता है, ठीक है।
क्या
मैं देख सकते हैं कि किस प्रकार से एक गाय और बछड़े के बीच में जो लव होता है वो किस प्रकार से होता है, ठीक है। ये उसकी बछिया है, बछिया है ना, और ये है गाय, और <laughs> ये है ना इसकी माँ ये है और इसकी माँ ये है, ठीक है।
उसकी बीमार नानी।
तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे एक नाना नानी <laughs> नाना तो नहीं है लेकिन नानी है उसकी, ठीक है।
नानी
और देखिए आप किस प्रकार से कर रहा है, जबकि ये वाला सबसे बड़ा है, फिर छोटा ये वाला है, और उससे छोटी सी ये है, ठीक है। तो अभी तीनों जो है दूध देंगे। <laughs>
दो में एक एक बिना
ट्वेल्व के लिए नहीं दूँ वाला का
कहने दूध ही नहीं दींदो।
है नहीं तो।